Modi ने दिखाई दरियादिली, PoK विस्थापितों को दी मदद, दो हजार करोड़ के पैकेज को मंजूरी, छत्तीस हजार परिवारों को मिलेगी मदद। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से आए शरणार्थियों के लिए Modi सरकार ने दो हजार करोड़ के पैकेज का ऐलान किया है। ये पैकेज विकास कार्यों पर खर्च किया जाएगा। इस पैकेज को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने छत्तीस हजार तीन सौ अड़तालीस परिवारों की पहले से ही पहचान कर ली है। इस पैकेज के तहत हर परिवार को लगभग पांच लाख पचास हजार रुपए मिलेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के बंटवारे के वक्त कुछ परिवार विस्थापित हो गए थे और अन्य परिवार उन्नीस सौ पैंसठ तथा उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के साथ युद्धों के दौरान विस्थापित हुए थे। विस्थापित लोग लोकसभा चुनाव में वोट डाल सकते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव में वो वोट नहीं डाल सकते। पश्चिमी पाकिस्तान ज्यादातर PoK से आए शरणार्थी जम्मू, कठुआ और राजौरी जिलों के विभिन्न हिस्सों में बस गए हैं। हालांकि वो जम्मू कश्मीर के संविधान के अनुसार राज्य के स्थायी निवासियों की श्रेणी में नहीं आते। गौरतलब है कि PoK के विस्थापित लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही जम्मू कश्मीर शरणार्थी कार्य समिति यानी जे के एस सी ने अगस्त में सरकार से नौ हजार दो सौ करोड़ रुपए मांगे थे। जम्मू कश्मीर में बसे पश्चिमी पाकिस्तान के शरणार्थियों की समस्याओं पर विचार करने के बाद Modi सरकार ने जनवरी दो हज़ार पंद्रह में शरणार्थियों के लिए कुछ रियायतें मंजूर की थी। रियायतों में इन लोगों को अर्धसैनिक बलों में भर्ती करने के लिए विशेष भर्ती अभियान चलाने, राज्य में समान रोजगार अवसर उपलब्ध कराने, शरणार्थियों के बच्चों को केंद्रीय विद्यालयों में दाखिला देने जैसे कई कदम शामिल हैं।